स्मार्टफोन के उपर आप सबसे ज्यादा क्या करते हो, यह रिसर्श ने भी फाइन किया है। बहुत सारे सर्वेज वगए आए उसमें भी आया हुआ है कि मल्टी मीडिया सबसे ज्यादा देखते हो, वीडियो और म्यूजिक सबसे ज्यादा सुना जाता है। और स्मार्टफोन के साथ आजकल बॉक्स के अंदर आपको इयरफोन्स नहीं मिलते हैं तो मैंने कहा आपको सबसे जबरदस जो इयरफोन्स होते हैं वो भी बजेट रेंज के 600 के नीचे आपको बता दूँ ताकि आप जब वीडियोस देखते हो, म्यूजिक सुनते हो तो आप आपका मज़ा चोगुना, six times, ten times more हो जाए आज मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे इयरफोन्स जो 600 रुपे के नीचे हैं and they are the best जी हाँ देखते रहिए लेकिन दोस्तों लिस्ट चालू करने से पहले आप अगर पहली बार हमारे चैनल पे आया हो तो सब्सक्राइब करना म आपको सब जो इयरफोन्स हैं पता चल जाए मैं तो पहला ही बोल दिया तो आप वो देखके चले जाओगे ऐसा मत कीजिए पांचों देखिए और हर एक हर एक जो इयरफोन्स है उसके कुछ यूनिक फीचर्स हैं वो भी सुनी तो दोस्तों पांच्वे नंबर पे आते हैं बोल्ट आडियो के बेस बड्स लूप जी हां अगर आपको एक कान में कमफर्टेबल चाहिए यूरफोन्स तो सबसे जादा हमारी लिस्ट में यही है क्योंकि यह जो लूप है कैसे भी कान हो बड़ा हो चोटा हो परफेक्ली फिट होते हैं साथ में इसकी जो केबल है वो ह हिसाब से यह बहुत अच्छे है 449 इसकी प्राइज है जो भी इयरफोन्स में आपको बोल रहा हूं सभी के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये हुए लेकिन दोस्तों याद रखिए अगर आप सेल ओफर्स में लोग है तो 20-30 रुपए 50 रुपए इधर उधर हो सकते हैं अभी जो प्राइजिस हैं वो मैं आपको बता रहा हूं चौथे नंबर पर आते हैं एंट ओडियो के डव्यू 56 यह पहले हमने बहुत सारे वीडियो की हो है किसी भी लिस में नहीं लेकिन हमने बहुत सारे लोगों का फीड़बैक सुना हमने भी सुने उसके बा अच्छे आते हैं वोकल्स अच्छे आते हैं तो फूर्थ नंबर पर एंट ओडियो डव्यू 56 और हां दोस्तों इसकी प्राइज जो है वह साड़े पात्सों से छेसों तक फ्लक्चुएट होती रहती है कभी कम कभी ज्यादा और दोस्तों हमारी लिस्ट में अगर सबसे ज फ्लैट केबल है 10 mm के ड्राइवर्स हैं और इसकी प्राइज भी दोस्तों फ्लक्चुएट होती रहती है पात्सों के अराउंड ही है लेकिन छेसों से कम ही होती है दीज आर ऑन आर लिस्ट एट नंबर थ्री वैसे आप बताईए आपने यूज किया है 225 को अगर किया है त तॉप के दो मैं बहुत देर तक सोच रहा था किसको मैं 2 नंबर पर डालूं काथिकों से को म्हितल में रहुत लेकिन 2 नंबर पर आते हैं लीश के बॉल्ट जिए ये Focus तक 2005 किया है क्यों इसका जो अधियों भौट ही ड्य है जिया है कि जिए इसका जो बेस वो भी अच्छा है, mids जो होते हैं, vocals वगेरे वो भी अच्छे है, lows भी अच्छे है, overall सब कुछ अच्छा है इसके बारे में, 12mm के drivers है, दिखने को भी अच्छा है, इसकी जो build quality है, वो भी अच्छा है, और इसी लिए हमारी Realme Buds 2, जी हाँ, बहुत सारे लोगों को earphones में bass बहुत ज्यादा पसंद है, अगर आपको bass चाहिए किसी भी earphones में, तो मैं recommend करूँगा Realme 2 Buds, या भी Realme Buds 2 को, जी हाँ, इनका भी review हमने किया हुआ है, इसका जो bass है, इस price range में सबसे अच्छा है, वो मैं definitely कहूँगा, और इसमें bells और whistles भी है, जी हाँ, cable organizer वगरे आता है, braided cables आते हैं, 11.2 mm का driver है, तो overall मैं कहूँगा, bass के लिए अगर आपको लेना है, तो आप Realme Buds 2 के पास देख सकते हो, overall audio के लिए आपको देखना है, तो leaf bolt के पास आप देख सकते हो, ये दोनों भी मेरे हिसाब से number one पे ही है, लेकिन क्योंकि वो cable organizer है, magnetic tips वगरे, इसलिए मैंने Realme Buds 2 को पहले number पे रखा, जैसे मैंने आपको पहले बताया है, सभी जो earphones मैंने आपको बताया है, सभी के links मैंने नीचे दिये हुए, याद रखी, ये affiliate links है, अगर आप खरीद होगे, इस links के उपर क्लिक करके, तो हमें थोड़ हमें।